आज हम इंडिया के एक इलीगल प्रोसेस के बारे में बात करने वाले हैं जिसे donkey process कहा जाता है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Sachin Nishad और चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। गुजरात के राजधानी गांधीनगर से तेरह किलोमीटर पर एक गांव है जिसका नाम Dingucha है। वैसे तो इस गांव की पॉपुलेशन तीन हज़ार लोगों के आसपास है, लेकिन यहां पर मौजूद आधे से ज्यादा घरों पर आपको ताले लटके मिलेंगे। वर्तमान डेटा के थ्रू यह बताया जाता है कि लगभग अठारह सौ के करीब लोग अब Dingucha में नहीं रहते। यह वो लोग हैं जो अपना गाँव ही नहीं देश छोड़कर जा चुके हैं।
लोगों को जॉब नहीं मिलती थी, तो इससे अच्छा तो परदेश में अच्छा रहेगा।
अमेरिका नहीं जाएंगे तो हमारे बच्चे की लाइफ इधर है नहीं।
आज भी Dingucha में जगह जगह पर आपको ऐसे पोस्टर मिलेंगे जिसमें ओपनली मेंशन है कि study in U K Canada, free application, offer letter in three days. सबसे ज्यादा कोई एड्स अगर इस गांव में देखने को मिलता है तो वो ये है यू एस और कनाडा वीजा। बहुत से आपको ऐसे एड्स मिल जाएंगे जिसमें क्लियरली मेंशन किया गया है कि आपको वीजा मिल जाएगा बिना कोई एग्जाम दिए। देखिए, जनवरी दो हज़ार बाईस की बात है। गांव के बाकी लोगों को अमेरिका जाते देख Dingucha के एक परिवार ने यही करने का डिसीजन लिया। उनतीस साल के जगदीश पटेल अपनी पत्नी और दो बच्चों के साथ कनाडा की फ्लाइट को पकड़ते हैं। जगदीश पटेल अपने गांव Dingucha में एक टीचर की नौकरी किया करते थे और बाद में अपने भाई के गारमेंट बिजनेस में हाथ बढ़ाया करते थे, लेकिन इनके पूरे परिवार की कमाई महीने की सिर्फ नौ से दस हजार रुपए ही हो पाती थी। बड़े मुश्किल से ये पैंसठ लाख रुपए जुटा पाते हैं उस एजेंट को देने के लिए जो इन्हें अमेरिका तक पहुंचाने वाला था donkey process के थ्रू। जगदीश पटेल की पत्नी वैशाली बेन का सपना था कि वो अमेरिका में जाकर ब्यूटी सैलून में काम करें और जगदीश पटेल अपने दोनों बच्चों को एक बेहतर एजुकेशन देना चाहते थे। इस आखिरी उम्मीद में यह अपना गाँव छोड़ते हैं और बारह जनवरी को टोरंटो की फ्लाइट पकड़ते हैं। इस donkey process का मतलब था इनका एजेंट इनको यू एस कनाडा बॉर्डर पर ड्रॉप कर देगा और बचे हुए रास्ते को इनको पैदल चलकर ही बॉर्डर क्रॉस करना होगा। टोरंटो लैंड करने के बाद एक ही हफ्ता होता है जब पुलिस को पूरे परिवार की लाशें मिलती हैं।
About five feet into Canada. There was three of them. I didn't see the infant.
Oh.
Little baby and probably about a nine or ten year old and their father. There's